Welcome to the Tar Education friends. Target allrounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 7 फरवरी 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी Extra Facts जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और वेबसाइट से विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप जरूर विजिट करें। वेबसाइट पर बहुत कुछ मटेरियल आपको वहां से मिलेगा और इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी जुड़ जाएं। दोस्तों, प्रश्न यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ऑप्शंस भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपना कुछ सेकंड्स देके tar education का सहयोग जरूर करें। आपके जो भी एजुकेशनल ग्रुप्स हैं, पहुंच हैं, वहाँ पे इस सेशन को जरूर शेयर करें। आपका कुछ सेकंड्स हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आपको सभी क्लास के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। दोस्तों, सरस्वती पूजा अभी जारी है, आज सरस्वती पूजा का लास्ट दिन है, तो पुनः मैं आप सभी को सरस्वती पूजा और बसंत पंचमी की tar education के तरफ से ढेर सब सारी शुभकामनाएं देता हूं। माता सरस्वती की कृपा से आप सभी को इस वर्ष आप सभी के जो भी गोल हैं वो अचीव हो जाएं। जल्द से जल्द आप अपनी मनचाही नौकरी पाएं, अपने माता-पिता और अपने सपनों को पूरा करें। इन्हीं सभी शुभकामनाओं के साथ पुनः सरस्वती पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, Recently which state government has announced to start open air classroom Priya Shikshalaya. हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा ओपन एयर क्लासरूम प्रिय शिक्षालय योजना शुरू करने का घोषणा किया गया है? इसका सही जवाब है पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा प्रिय शिक्षालय शुरू करने का योजना है, शुरू करने का घोषणा किया गया है। आइए इसके बारे में जानते हैं। प्राथमिक विद्यालयों के बच्चों की शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए इसके उद्देश्य से पश्चिम बंगाल सरकार प्रिय शिक्षालय योजना शुरू करने का घोषणा किया है। प्रिय शिक्षालय का मतलब पड़ोस की स्कूल है। पश्चिम बंगाल में इस, इसका मतलब यही हुआ बंगाली भाषा में। और इस योजना के साथ साथ पढ़ाई के साथ साथ विद्यालयों में मध्याह्न भोजन भी उपलब्ध कराया जाएगा। ये योजना पश्चिम बंगाल सरकार का है, तो देख लेते हैं उसके बारे में। पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता है। इस राज्य की स्थापना 26 जनवरी 1950 में मुख्यमंत्री वर्तमान में ममता बनर्जी हैं और राज्यपाल जगदीप धनखड़ हैं। तो ये रहे सभी Extra Facts. अब ध्यान से देखिएगा, आपको ऑप्शन से ये जैसे कि प्रश्न आधारित है योजना पर, तो इसी से संबंधित मैं आपको कुछ योजनाओं के बारे में हाल फिलहाल के, चूंकि ये करंट अफेयर्स का क्लास है तो मकसद यही रहता है कि करंट न्यूज से ज़्यादा अपडेट आपको कराया जाए, जो क्लास है उसी बेस पर इसको ज़्यादा महत्व दिया जाता है। तो आइए देखते हैं झारखंड क्यों न्यूज में रहा है। हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा एक योजना शुरू किया गया है, सहाय, S H A Y, सहाय योजना झारखंड सरकार का है। क्या होगा इसमें? तो सरकार के द्वारा माओवाद प्रभावित जिलों में युवा खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। योजना का नाम है सहाय। और झारखंड सरकार का बारे में देख लेते हैं, राज्य के बारे में। झारखंड राज्य का स्थापना 15 नवंबर सन 2000 में बिहार राज्य से अलग करके किया गया था। झारखंड की राजधानी रांची है और झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन हैं। और झारखंड के राज्यपाल कौन है? अभी रमेश बैस हैं, रमेश बैस। ये सब फैक्ट्स आप याद रखेंगे। चलिए अगला है दिल्ली। दिल्ली की न्यूज में रहा है तो हाल ही में दिल्ली पुलिस के द्वारा युवाओं को शिक्षित करने और समाज के कमजोर वर्गों के से स्कूल छोड़ने वाले विद्यार्थियों को, बच्चों को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए एक e learning platform Unnati launch किया गया है। उन्नति, उन्नति प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये दिल्ली पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है। दिल्ली के बारे में देखते हैं। दिल्ली के अभी मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद, अरविंद केजरीवाल हैं। और दिल्ली पुलिस के राज्यपाल कौन हैं दिल्ली के? तो अनिल बैजल हैं, अनिल बैजल। और दिल्ली पुलिस कमिश्नर अभी कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट, तो वो हैं दिल्ली पुलिस कमिश्नर अर्थात दिल्ली पुलिस आयुक्त राकेश अस्थाना। राकेश अस्थाना है दिल्ली पुलिस कमिश्नर। ये सब याद रखेंगे। चलिए तमिलनाडु की न्यूज में रहा है तो हाल ही में एक योजना है मिंदम मंजपाई, इसको मैं इंग्लिश या इंग्लिश में लिख देता हूँ, मिंदम मंजपाई, मिंदम मंजपाई ये योजना तमिलनाडु सरकार का है। क्या होगा इसमें? तो राज्य में कपड़े के थैलों का उपयोग को बढ़ावा दिया जाएगा इस योजना के तहत, और प्लास्टिक के थैलियों का बहिष्कार किया जाएगा, इससे बचने का सलाह और उपदेश दिया जाएगा। तो ये मिंदम मंजपाई क्या है, मैंने बताया आपको, ये है तमिलनाडु सरकार की योजना। तमिलनाडु के बारे में देखते हैं, राजधानी क्या है, कहाँ है? तो चेन्नई है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन है।
तमिलनाडु के अभी राज्यपाल कौन है, गवर्नर कौन है? तो आर एन रवि। तो ये सभी फैक्ट्स आप याद रखेंगे। तो दोस्तों पहले प्रश्न से मैंने इसे फैक्ट्स ऑप्शन से इतने सारे फैक्ट्स मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आए होंगे और परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि लगे हैं तो अभी लाइक दबा ही दीजिए और लास्ट में सेशन को शेयर जरूर कर देंगे। और वहीं कीजिएगा जहां स्टडी रिलेटेड ग्रुप हो, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वहीं पे शेयर कीजिएगा, अन्य जगह शेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए दूसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। हाल ही में किसे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अर्थात यूजीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही जवाब है एम जगदेश कुमार। एम जगदेश कुमार को यूजीसी अर्थात यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसका फुल फॉर्म होता है, इसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं एम जगदेश कुमार। और इसके बारे में आइए देखते हैं। जवाहरलाल नेहरू विद्यालय, जिसे आप लोग जेएनयू के रूप में बोलते हैं, उसी के कुलपति वाइस चांसलर ममीदाला जगदीश कुमार, जिसे शॉर्ट में एम जगदीश कुमार कहते हैं, इनका नाम है, पूरा नाम ममीदाला जगदीश कुमार को विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अर्थात यूजीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। आइए यूजीसी के बारे में देख लेते हैं। यूजीसी अर्थात मैंने बताया यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, इसकी स्थापना 28 ऑफ दिसंबर 1953 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है और चेयरमैन वही हो गए एम जगदीश कुमार। तो ये सब फैक्ट्स याद रखिएगा। आइए ऑप्शन से कुछ हम लोग लेटेस्ट अपॉइंटमेंट जो रहे हैं वो सब देखते हैं। मनोज पांडे अभी क्या बने हैं? तो हाल ही में भारतीय सेना के उप प्रमुख बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। ये तो बने हैं भारतीय सेना के उप प्रमुख। तो भारतीय सेना प्रमुख कौन है? तो वो हैं मनोज मुकुंद नरवणे। ये सब याद रखिएगा, नरवणे। और कुछ मनोज मुकुंद नरवणे ये तो भारतीय सेना प्रमुख हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जिनको इंग्लिश में कहेंगे, और उप प्रमुख मनोज पांडे हो गए। अच्छा, अभी इंडियन एयर फोर्स प्रमुख कौन है? तो वो हैं विवेक राम चौधरी, विवेक राम चौधरी। और इसी के साथ ये भी देख लेते हैं चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है, भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है? तो नेवी प्रमुख, अभी नौसेना प्रमुख कौन है? आर हरि कुमार। ये सब याद रखिएगा। आर हरि कुमार से पहले करमबीर सिंह थे। इंडियन एयरफोर्स के विवेक राम चौधरी हैं, इनसे पहले आर के एस भदौरिया थे। ये सब फैक्ट्स आप याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। एस सोमनाथ, एस सोमनाथ को अभी हाल ही में क्या बनाया गया है? इसरो के प्रमुख बनाए गए हैं। इसरो के नए अध्यक्ष अर्थात इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? एस सोमनाथ। इसके पहले कौन थे? के सिवान थे। आइए इसरो के बारे में जान लेते हैं। फुल फॉर्म हो गया इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका स्थापना कब हुआ था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? कर्नाटक के बेंगलुरु में। और चेयरमैन वही हो गए एस ए सोमनाथ, ये याद रखिएगा। आगे है डॉक्टर बी अनंत नागेश्वरन, इनको क्या बनाया गया है? तो हाल ही में भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार किन्हें बनाया गया है? तो ये डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन को ही नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बनाया गया है। और अभी वर्तमान में कुछ और देख लेते हैं इससे रिलेटेड। अभी वित्त सचिव कौन है, केंद्रीय वित्त सचिव कौन है? तो T B, T B Somanath, T B Somanath अभी केंद्रीय वित्त सचिव हैं। और वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमन, ये हैं अभी केंद्रीय वित्त मंत्री। और इनके बारे में एक और फैक्ट है, भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ही हैं। तो ये सब फैक्ट्स आप याद रखेंगे। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको क्लास पसंद आए होंगे। दोस्तों आज सरस्वती पूजा का लास्ट दिन है, तो उसमें थोड़ा सा व्यस्त रहना पड़ेगा, पूजा अपने यहाँ भी हो रहा है। तो मैंने प्रश्न, दो ही प्रश्न को एमसीक्यूज में फॉर्म किया है। आगे काफ़ी most most important questions listed हैं, आप बने रहें। सभी को आ, ये एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ हम लोग देख लेते हैं। चलिए तीसरा प्रश्न है, आ, ये ऑबिचुअरी से काफ़ी दुखद ये देहांत है हम लोग के लिए, देश के लिए। नाइटेंगल ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध भारत की मशहूर गायिका का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? तो लता मंगेशकर जी का निधन हो गया है बानवे वर्ष की उम्र में। इनको क्वीन ऑफ मेलोडी और नाइटेंगल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता था। ये आपके जीके का पार्ट बन सकता है, इसे ध्यान रखिएगा। लता मंगेशकर को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है अपने देश का? भारत रत्न है। इससे 2001 में सम्मानित किया जा चुका है। और लता मंगेशकर 1974 में लंदन के रॉयल अल्बर्ट हॉल में प्रदर्शन करने वाली पहली भारतीय थीं। ये भी फैक्ट्स आप याद रख सकते हैं। तो काफ़ी दुखद ये देहांत है देश के लिए। खैर ये अमर रहेंगी, इनकी गाने, इनकी विचार और व्यक्तित्व हम सभी के बीच बना रहेगा। तो ये प्रश्न याद रखिएगा। चलिए आपके एग्जाम्स का पार्ट जरूर बनेगा। ये जो एक्स्ट्रा फैक्ट मैंने बताया काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको आप ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय मूल के किस कवि को डायलन थॉमस पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये निधि जक, निधि जक को चुना गया है इस पुरस्कार के लिए। ये देखिए भारत में इनका जन्म हुआ था, आयरलैंड के ये कवि हैं निधि जक। इनका एक और नाम है एरिया इप। इनकी पहली कविता है, डेब्यू नोवेल कहिए या पोएट्री कहिए, तो उसका नाम है Auguries of a Minor God. ये उनका उपन्यास कविता है, उपन्यास या कविता है। तो इसके लिए इनको 2022 के लिए डायलन थॉमस पुरस्कार के लिए चुना गया है। चलिए आयरलैंड से संबंध है इनका, तो देख लेते हैं उसके बारे में। राजधानी डबलिन है, मुद्रा वहाँ पे यूरो चलता है। दोस्तों ये नोवेल है या कविता है, ये थोड़ा सा मैं यहाँ पे कंफ्यूजन में हूँ, लेकिन हाँ इतना याद रखिए इनका ये जो, जो भी है Auguries of a Minor God, ये उनका पहला कविता ही है, मैंने यहाँ लिखा भी है, डेब्यू पोएट्री है ये। और पुरस्कार डायलन थॉमस पुरस्कार इनको मिला है निधि जक को। भारतीय मूल की हैं, आयरलैंड की नागरिक हैं, ये सब मैंने बताया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। संत रामानुजाचार्य के सम्मान में स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है हैदराबाद में। इसकी घोषणा कुछ दिन पहले ही हुई थी और जिसे मैं आपको पढ़ा भी चुका था। पुनः इसका उद्घाटन हो गया है पाँच फरवरी को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा।
तो फिर से न्यूज में आया है तो देना तो जरूरी है। चलिए रिवीजन भी हो जाएगा आपका। तो ग्यारहवीं सदी के संत और क्रांतिकारी सुधार समाज सुधारक संत रामानुजाचार्य के सम्मान में उनके एक हजारवें जन्म शताब्दी के अवसर पर पाँच फरवरी को मोदी जी के द्वारा इस स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया है। चलिए हैदराबाद कहाँ है? तेलंगाना की राजधानी है, उसके बारे में भी देखेंगे। देखिए ये संत रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची प्रतिमा है, स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी। एक हजार करोड़ रुपए की लागत से तेलंगाना के हैदराबाद में एक और जगह है शमशाबाद, यहीं पे 45 एकड़ में इसको स्थापित किया गया है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। तेलंगाना राज्य का स्थापना 2 जून 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग करके किया गया था। मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव। ये सब फैक्ट्स आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में किसान कल्याण योजना, नाम है राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, इंग्लिश में इसको कहेंगे राजीव गांधी ग्रामीण लैंडलेस कृषि मजदूर न्याय योजना, ये किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो ये छत्तीसगढ़ में श्रीमान राजीव गांधी के द्वारा किया गया है। कांग्रेस पार्टी के प्रमुख हैं, अध्यक्ष हैं, तो छत्तीसगढ़ में ये हुआ है, याद रखिएगा। इसके साथ ही राजीव युवा मितान क्लब योजना भी लॉन्च किया गया है। आइए छत्तीसगढ़ के बारे में जान लेते हैं। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। राज्य की स्थापना एक नवंबर सन 2000 में किया गया था। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं और राज्यपाल अनुसुईया उइके हैं। आइए नेक्स्ट देखते हैं। अगला प्रश्न है, केरल राज्य स्तरीय फिल्म प्रतियोगिता में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म का पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो ये फिल्म का नाम है मामा सौभाग्यम। मामा सौभाग्यम ये बेला Veliyannoor P S Nataraj Pillai memorial UP school, UP नहीं है ये अप है, ये इसको ऐसे पढ़िएगा। केरल के संस्कृत शिक्षक हैं एक, उनका नाम है आदर्श एम एम। इन्हीं की एक लघु स्तरीय शॉर्ट फिल्म है, उसका नाम है मामा सौभाग्यम। इसके लिए केरल राज्य स्तरीय फिल्म में प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। केरल से संबंधित बातें हैं तो आइए देखते हैं। राजधानी तिरुवनंतपुरम है, मुख्यमंत्री पिनारई विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किस बैंक को डी एक्स 2021 पुरस्कार के लिए चुना गया है और पुरस्कृत किया गया है? तो ये कर्नाटका बैंक को। कर्नाटका बैंक के द्वारा एक उसका इनिशिएटिव है केवीएल विकास, इसके लिए और डिजिटल बैंकिंग को बढ़ावा देने के लिए इस डी एक्स 2021 अवार्ड से पुरस्कृत किया गया है। कर्नाटका बैंक के बारे में जान लीजिए। स्थापना 18 फरवरी 1924 को, हेडक्वार्टर मैंगलोर कर्नाटका में है और एमडी एंड सीईओ इसके महाबलेश्वर एमएस हैं, चेयरमैन प्रदीप कुमार पंजा हैं। तो ये रहे इसके से संबंधित फैक्ट्स। आइए अगला देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the name of the well known actor and film producer who passed away recently? हाल ही में जाने माने अभिनेता और फिल्म निर्माता का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? रमेश देव। हिंदी और मराठी भाषा के जाने माने अभिनेता और फिल्म निर्माता रमेश देव का तिरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। बस इतना याद रखिएगा। ये लगभग 400 प्लस फिल्मों में, हिंदी और मराठी भाषाओं में 400 फिल्मों में अभिनेता के रूप में और फिल्म निर्माता के रूप में इन्होंने योगदान दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसे भारत के कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, जिसे सी जी ए बोलते हैं, का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, एडिशनल चार्ज इनको दिया गया है सोनाली सिंह को। सोनाली सिंह सी जी ए के पद पर नियमित नियुक्त तक या अगले आदेश तक इनको इस पद पर बने रहना है। और सी जी ए सरकार के खाते को बनाए रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए जिम्मेदार होता है। ये आप जीके का क्वेश्चन बन सकता है। ये तो रही सी जी ए के बारे में, अर्थात कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। एक महत्वपूर्ण इसी से संबंधित अलग से मैं आपको बता दूं, अभी भारत के वर्तमान कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जिसे आप सी ए जी कहते हैं या कैग भी बोलते हैं बहुत लोग, तो कौन है अभी भारत के कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल? तो ये जी सी मुर्मू हैं। याद रखिएगा ये सब फैक्ट्स। नेक्स्ट है, भारतीय एयरलाइंस कंपनी इंडिगो के नए प्रबंध निदेशक अर्थात मैनेजिंग डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया है? ये राहुल भाटिया को किया गया है। राहुल भाटिया इंटरग्लोब एविएशन के को फाउंडर हैं, अर्थात सह संस्थापक हैं, प्रमोटर हैं। और इंटरग्लोब एविएशन देश की सबसे बड़ी एयरलाइंस कंपनी इंडिगो की पेरेंट कंपनी है। ये आप याद रखिएगा राहुल भाटिया को। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी पुस्तक गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है नवदीप सिंह गिल के द्वारा। नवदीप सिंह गिल के द्वारा ये पुस्तक जो है लिखा गया है golden boy Neeraj Chopra. Tokyo Olympic में इस बार जो 2020-21 में हुआ है टोक्यो ओलंपिक, उसमें एकमात्र स्वर्ण पदक विजेता भारत की तरफ से नीरज चोपड़ा की जीवनी पर आधारित है ये पुस्तक। और यही बात मैंने यहाँ भी लिखा है। नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? भाला फेंक खेल प्रतिस्पर्धा से संबंधित हैं, जिसे जेवलिन थ्रो कहते हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी के द्वारा किस खेल को ओलंपिक 2028 में शामिल करने का घोषणा किया गया है? तो ये स्केट बोर्डिंग। केवल स्केट बोर्डिंग ही नहीं, कुछ और खेल है, मैं आपको अब इसमें बताता हूँ, क्योंकि ऑप्शन में तो कोई एक ही दिया जाएगा ना। तो चलिए, तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी आईओसी के द्वारा सर्फिंग, जो बर्फ पर से खड़ा होकर काफ़ी स्पीड में दौड़ता है लोग, तो वो होता है सर्फिंग, स्केट बोर्डिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग क्लाइंबिंग, ये इस खेल को ओलंपिक 2028 में शामिल करने का घोषणा किया गया है। ओलंपिक 2028 अमेरिका के लॉस एंजल्स में आयोजित किया जाएगा। मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी पॉइंट है, ये भी पॉइंट है। वैसे तो पॉइंट मैं जो भी देता हूँ आपके काम का ही होता है, केवल भरने के लिए तो कुछ मैं देता नहीं बिल्कुल, ना उतना समय है ना ही आपका समय टाइम वेस्ट करना है हमें। तो जो भी पॉइंट्स दिया जाता है मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं आपके लिए, उसको कभी भी नज़रअंदाज भूल कर भी ना करें। चलिए आईओसी के बारे में देखते हैं। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी स्थापना ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून 1894 में, बहुत पुराना ये है ये।
और हेडक्वार्टर लॉजन जो कि स्विट्जरलैंड में है, प्रेसिडेंट थॉमस बाक हैं। देखिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक जो भी प्रश्न आपको कराया मैंने, Extra Facts दिया, वो आपको परीक्षा उपयोगी लगे होंगे, जरूर पसंद आए होंगे और समझ सकते हैं क्या क्वालिटी tar education की तरफ से दिया जा रहा है। आपको तो पहले ही प्रश्न में जो एमसीक्यू बेस्ड था उसी में समझ में आ गया होगा क्वालिटी इस क्लास का। तो आपसे अपेक्षा करेंगे हम लाइक और शेयर का, और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब का इतना आप लोग जरूर करें। tar education का सहयोग आप लोग के सहयोग से ही आगे बढ़ सकता है ये प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन में ऑफलाइन में तो चल ही रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसे National Council of Education Research and Training अर्थात एनसीईआरटी के निदेशक या डायरेक्टर कहिए के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये दिनेश लाल प्रसाद सकलानी, अभी मैं बोलने जा रहा था दिनेश लाल निरहुआ, लेकिन वो नहीं है, ये दिनेश प्रसाद सकलानी है। चलिए, तो इनको बनाया गया है अगले पाँच वर्ष के लिए एनसीईआरटी के निदेशक अर्थात डायरेक्टर। एनसीईआरटी के बारे में देखिए, फुल फॉर्म होता है National Council of Educational Research and Training. इसका स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है और डायरेक्टर वही हो गए जिस पर प्रश्न आपका आधारित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में आयोजित क्रिकेट अंडर 19 विश्व कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? बड़ी खुशी की बात है, अपने देश भारत के द्वारा ये अंडर 19 विश्व कप 2022 क्रिकेट का जीता गया है। किस देश को हराकर? इंग्लैंड की टीम को हराकर यह जीता गया है। और इसका आयोजन फाइनल मुकाबला जो है ग्वाटेमाला के एंटीगुआ में किया गया था, ये भी आप याद रख सकते हैं। चलिए देख लेते हैं बीसीसीआई के बारे में क्या है ये, सभी लोग जानते होंगे मैक्सिमम। ये भारत में क्रिकेट खेल से जो भी खेल होते हैं उसका आयोजन यही कराता है बीसीसीआई अर्थात Board of Control for Cricket in India. स्थापना फोर्थ ऑफ दिसंबर 1928 में। प्रेसिडेंट अभी सौरव गांगुली हैं, जिन्हें दादा के नाम से, दादा सही से सुन लीजिए, मुझे लगा कुछ और सुन रहे होंगे आप, दादा, दादा ये उनचालीसवें क्रम के प्रेसिडेंट हैं बीसीसीआई के। सेक्रेटरी अर्थात सचिव कौन है? जैसा है, जो केंद्रीय वर्तमान केंद्रीय गृह मंत्री और एक नया मंत्रालय बना है सहकारिता मंत्रालय, उसके पहले मंत्री श्री अमित शाह के ये पुत्र हैं। आईसीसी भी देख लीजिए, क्योंकि ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खेल था अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप। तो आईसीसी जैसे भारत में अपना बीसीसीआई आयोजन कराता है क्रिकेट का, उसी तरह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट खेल का रेगुलेशन आईसीसी ही करता है, अर्थात International Cricket Council. Headquarter Dubai UAE के में है। स्थापना 15 जून 1909 में और चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का आधारशिला रखा गया है? ये बहुत दिन पहले इसका घोषणा हुआ था, आधारशिला अब रख दिया गया है, पुनः न्यूज में आ गया है। ये जयपुर में विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का आयोजन, आयोजन नहीं, आधारशिला इस स्टेडियम का रखा गया है। और ये जयपुर जो कि राजस्थान की राजधानी है, सभी लोग जानते हैं।
इसका आधारशिला राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और बीसीसीआई प्रमुख अभी ऊपर हम लोग ने देखा था सौरभ गांगुली के द्वारा रखा गया है। आइए काफी महत्वपूर्ण पॉइंट्स अभी और इसमें हैं, ये देखते हैं। जयपुर में ये जो बन रहा है क्रिकेट स्टेडियम विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम हो जाएगा। तो जब ये तीसरा बन रहा है तो क्यों ना हम लोग पहले और दूसरे के बारे में जान लें। तो देखिए, विश्व और भारत का सबसे बड़ा, विश्व में भी बड़ा और भारत में भी सबसे बड़ा, अर्थात भारत में ही है विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम। कहाँ है? गुजरात के अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम भी जान लेते हैं, ये है ऑस्ट्रेलिया के मेलबोर्न में, मेलबोर्न क्रिकेट स्टेडियम। और ये जो अभी हम लोगों ने बात किया नरेंद्र मोदी मोदी स्टेडियम, जो विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है क्रिकेट और भारत का भी बड़ा है। इसका पहले नाम ये नहीं था, ये नाम बाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम किया गया है। इससे पहले इस स्टेडियम का नाम मोटेरा स्टेडियम था, ये भी याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये उसके बारे में कुछ फैक्ट्स है। राजस्थान के बारे में देख लीजिए। राजस्थान की राजधानी जयपुर है। राज्य की स्थापना 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में। अशोक गहलोत मुख्यमंत्री हैं और राज्यपाल कलराज मिश्रा हैं। और बीसीसीआई के बारे में और आईसीसी के बारे में अभी जस्ट हम लोग ऊपर देख चुके हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं दोबारा पढ़ने के लिए। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे आज का देखते हैं। गणतंत्र दिवस परेड 2022 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी घोषित किया गया है? तो ये इसका जवाब मैं पिछले क्लास में, शनिवार की क्लास में करा चुका हूँ। आपसे उम्मीद है कि इस प्रश्न का जवाब आप कमेंट में जरूर देंगे, याद होगा। याद नहीं है तो पिछला क्लास शनिवार को जो कराया गया था उसको जरूर देखें या गूगल सर्च करें, लेकिन कमेंट इसको, इस प्रश्न का जवाब सर्च करके जरूर आप प्राप्त कर लें, ताकि आपको अगर याद नहीं है तो अगर आप सर्च करके इसका जवाब ढूंढ लेते हैं तो आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा। एटलीस्ट एग्जाम के लिए तो याद हो ही जाएगा। एग्जाम जब तक आपकी है, आप जब तक सफल होते हैं, इस वर्ष आप सभी को इस वर्ष सफल हो जाना है, ये सब आप लोग को प्रण कर लेना है। और इस सभी के लिए शुभकामनाएं tar education की तरफ से, हमारे तरफ से पूरा है। चलिए दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आप लोग को परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अपना कुछ सेकंड्स देके tar education के इन सभी क्लासेज को शेयर जरूर करें। आपका कुछ सेकंड्स हमारे लिए वरदान साबित होगा। तो आपके जितने भी एजुकेशनल ग्रुप्स हैं, एजुकेशनल कंपटीशन से संबंधित दोस्त हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनके पास एक बार ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि एक बार जहां पहुंच जाएगा और विद्यार्थी अगर उस क्लास को देखता है तो वो tar education के पर हमेशा के लिए ज़रूर बन जाएगा जब तक उसको तैयारी करना है। तो इतना ज़रूर आप लोग करेंगे, इतना अपेक्षा हम आपसे करते हैं। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें कि सभी क्लास आपको मिलता रहे नोटिफिकेशन। और सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बस लाइक और शेयर जरूर कर देना है। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.